Attack on Titan the end of another masterpiece. Finally 2013 से चलने वाले attack on titan का आज दी एंड हो चुका है और मैं काफ़ी ज़्यादा ग्लैड हूँ कि भाई मापा ने और एक final सीजन का final पार्ट नहीं निकाला, क्योंकि हमको बोला जा रहा था कि हमको मांगा से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट एंडिंग देखने को मिलने वाली है एनिमे के अंदर, जिसके अंदर अपना eren जिंदा रहेगा। लेकिन एंडिंग तो भाई जो मांगा के अंदर थी वही एंडिंग हमको एनिमे के अंदर देखने को मिली है। मांगा की एंडिंग की तरह यहाँ पर एनिमे के अंदर भी अपने दोस्तों के फ्रीडम के खातिर eren येगर ने अपने आप को ही सैक्रिफाइस कर दिया। वो अकेला ही सारी दुनिया के सामने विलन बन के रह गया, लेकिन उसके दोस्तों को ही पता है कि वही एक ट्रू हीरो है। eren ने इस वाले फ्रीडम को पाने के लिए 80% ऑफ द ह्यूमैनिटी को मार दिया, लेकिन इस वाले फ्रीडम को एक्सपीरियंस करने के लिए वो खुद जिंदा ही नहीं रहा। और अभी eren के जाने के बाद में पूरे के पूरे AOT के वर्ल्ड के अंदर से टाइटन्स की पावर्स भी जा चुकी है और एक टाइप से हम बोल सकते हैं कि जो कि ymir का कर्ज था वो भी पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। लेकिन ymir के कर्ज के टूटने के पीछे eren का कोई भी हाथ नहीं था, वो mikasa थी जिसने ymir का कर्ज पूरी तरीके से खत्म करा, क्योंकि जैसा कनेक्शन mikasa और eren के बीच में था ठीक वैसा ही कनेक्शन ymir और कार्लफ्रिड के साथ में भी था। कार्लफ्रिड एक टाइप से इतने सारे बुरे काम करता था, फिर भी ymir उसके पीछे हमेशा खड़ी रहती थी, लेकिन कार्लफ्रिड के लिए इतना कुछ करने के बाद में भी ymir जो लव डिजर्व करती थी वो उसको कभी नहीं मिला। वो बस कार्लफ्रिड के लिए एक स्लेवी थी जो कि उसे टाइटन प्रोड्यूस करके दे रही है। एक टाइप से कार्लफ्रिड ने उसको बस यूज ही करा है उसके टाइटन्स की पावर्स के लिए। ymir ने उसके लिए इतना कुछ करा, लेकिन बदले में उसकी जबान काट दी गई और जब वो कुछ करने की हालत में नहीं रही तब उसके खुद के बच्चों को उसकी बॉडी खिला दी गई। और यहाँ पर eren और mikasa का कनेक्शन थोड़ा सा सिमिलर ही था, क्योंकि eren भी एक टाइप से बुरे काम कर रहा था, फिर भी mikasa उसके ठीक होने का वेट कर रही थी। mikasa भी eren के लव के लिए एक टाइप से स्लेवी बन गई थी और जब उसने eren को मारा तब ymir का कर्ज भी टूट गया और वो खुद फ्री हो गई। eren के जाने के बाद में उसको पता चला कि eren तो उसको कभी भी हेट कर ही नहीं सकता था और ना ही वो mikasa को किसी और के साथ में देख सकता था। वो तो बस अपने दोस्तों के फ्रीडम के लिए साथ साथ उनको सोसाइटी के अंदर हीरो दिखाने के लिए खुद विलन बन गया। और जब eren और सारी टाइटन्स की पावर जा चुकी थी तब सबको पता चला कि जो eren ही था जो सबसे ज्यादा सफर कर रहा था। लेकिन eren के इतना कुछ करने के बावजूद भी सोसाइटी के अंदर ये वाला फ्रीडम कितने दिन टिकेगा, कभी ना कभी तो वार हो गए और फिर से लोगों को अपर और लोअर दिखाया जाएगा। हम तो मांगा से डिफरेंट eren के लिए एक हैप्पी एंडिंग देखना चाहते थे जहाँ पर eren और mikasa फिर से साथ में हो, लेकिन बाकी कोई और खुश हो ना हो, लेकिन मैं इस वाले एंडिंग से काफी ज्यादा खुश हूँ। हो सकता है कि ये वाले एंडिंग eren के लिए हैप्पी एंडिंग ना रही हो, लेकिन eren ने जाते जाते बाकी और लोगों को तो हैप्पी एंडिंग दी ही है। इस वाले एंडिंग के अंदर अभी ना किसी बच्चे को अपनी माँ को खोना पड़ेगा और अभी फाउंडिंग टाइटन की पावर जा चुकी है तो ना कोई किसी का एनिमी है, सब बस अभी एक नॉर्मल ह्यूमन ही है। तो आप AOT के इस वाले एंडिंग से कितना ज़्यादा सेटिस्फाइड हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। तो चलो ओटाकुज, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा भी पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम 1000 सब्सक्राइबर के काफ़ी ज़्यादा करीब आ चुके हैं। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए सायोनारा।